जिन्होंने बपतिस्मा नहीं लिया, जिन्होंने बपतिस्मा नहीं लिया, वो क्या वो गैर, वो गैर भाषा बोल सकते हैं कि नहीं? क्योंकि मैंने बपतिस्मा नहीं लिया और मेरे में जो गैर भाषा आती है, मुझे ये प्रश्न बहुत दुविधा में डालते हैं। बाइबल बताते हैं कि एक जगह पतरस जब प्रचार करने के लिए गया अन्य जातियों को, तो लिखा प्रचार करते करते उन पे पवित्र आत्मा उतरा और वो गैर भाषा बोलने लगे, जबकि उन्होंने बपतिस्मा अब तक नहीं लिया था। तो ऐसा हो सकता है कि आपने बपतिस्मा ना लिया हो और आप पे गैर भाषा उतरा हो, क्योंकि बाइबल बताती है, प्रेरितों के काम उसका वचन बताता है कि जब कुरनेलियस के दर्शन के द्वारा पतरस गया था उन उन जगहों पे अन्य जातियों में प्रचार करने के लिए, तो लिखा प्रचार सुनते सुनते उन पे गैर भाषा उतरा था। और बाइबल बताती आप पर भी वो गैर भाषा उतर सकता है जब चाहे आपने बपतिस्मा नहीं लिया। पर इसका मतलब नहीं आप बपतिस्मा ना लो, ये परमेश्वर का अनुग्रह जो आपको पवित्र आत्मा मिला, आपको गैर भाषा मिली, उसके बाद आपकी जिम्मेवारी बनती है उसको मेंटेन करने के लिए कि आप अगर पवित्र आत्मा आपने पाया है जो तभी टिक सकता है अगर आप परमेश्वर के वचनों को मानेंगे, अगर आप उसके वचन पे खड़े रहेंगे, आप जानबूझ के कोई काम डिले नहीं करेंगे, तो अब आपको बपतिस्मा लेना चाहिए ताकि ये गैर भाषा बढ़े और आप आत्मा में ग्रो कर सको। हालेलुया।